अपने YouTube channel Amit Anku पर। तो दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे Hpssc द्वारा 2020-21 में जो history के questions पूछे गए थे उसका सेकंड पार्ट। तो अगर किसी ने इसके पहले फ़र्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, आप वहां से इसको देख सकते हैं। तो जितने मैं आपको आंसर बताऊंगा ये आंसर होंगे final answer key के अकॉर्डिंग जो Hpssc द्वारा प्रोवाइड करवाई जाती है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है आज का, the great bath was found at which Indus valley site. तो किस सिंधु घाटी स्थल पर विशाल स्नानागार पाया गया था? तो ये पाया गया था ऑप्शन डी मोहनजोदड़ो में। इसके अलावा विशाल स्नानागार के अलावा मोहनजोदड़ो में विशाल अन्नागार भी पाया गया था। तो क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि विशाल अन्नागार कहाँ पाया गया था, तो मोहनजोदड़ो में। और Hpssc द्वारा जो लेटेस्ट क्वेश्चन पूछे गए हैं कि हड़प्पा की खोज किसने की थी, तो हड़प्पा की खोज 1921 में की थी दयाराम साहनी ने, और मोहनजोदड़ो की खोज की थी 1922 में राखलदास बनर्जी द्वारा। इसके अलावा जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि हिंदू सिंधु घाटी सभ्यता कैसी थी, तो ये थी नगरीय सभ्यता थी एक भारत की पहली नगरीय सभ्यता, यानी कि भवन थे और नालियों की व्यवस्था अच्छी तरीके से की गई थी। इसके अलावा ये थी एक कांस्य युगीन सभ्यता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the word Aryan literally means, तो शब्द आर्यन का अर्थ क्या है? तो इसका जो आंसर है option C of high birth, उच्च जन्म का। तो ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, तो पिछले कल भी मैंने इस क्वेश्चन को पार्ट वन में डिस्कस किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, क्या यज्ञ अनुष्ठान प्रक्रिया से जुड़ा हुआ है? तो इसका जो आंसर है ऑप्शन डी यजुर्वेद। तो यजुर्वेद तो चार वेदों में से जो यजुर्वेद है, इसका यजुर्वेद का जो उपवेद है वो है धनुर्वेद, और यजुर्वेद का संबंध है कर्मकांडों से रिलेटेड या यज्ञ की विधि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवंती की उत्तरी राजधानी क्या थी? इसका जो आंसर दिया है ऑप्शन ए उज्जैन। तो आंसर है उज्जैन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the second second Jaina council took place at which place. तो किस स्थान पर द्वितीय जैन संगति आयोजित हुई थी? तो कल मैंने डिस्कस की थी बौद्ध संगतियाँ चार, जो चार बौद्ध संगतियाँ हुई थी उनके बारे में। तो इसमें पूछा है द्वितीय जैन संगति, तो इसका जो करेक्ट आंसर है, तो दूसरी जैन संगति आयोजित हुई थी बल्लभी में। और बात करूँ मैं प्रथम जैन संगति, तो ये इसका आयोजन जो हुआ था ये होता पाटलिपुत्र में और चंद्रगुप्त मौर्य के समय। इसके अलावा जो Hpssc में पूछे जाते हैं क्वेश्चन कि जैन धर्म के पहले तीर्थंकर कौन थे, तो ऋषभदेव। और तेईसवें तीर्थंकर के बारे में पूछा जाता है कि तेईसवें तीर्थंकर कौन थे, तो पार्श्वनाथ। और चौबीसवें तीर्थंकर थे महावीर। महावीर का बचपन का नाम था सिद्धार्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शासक ने वातापी कोंडा उपाधि धारण की? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए नरसिंह वर्मन प्रथम ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the founder of Lodi dynasty was, तो लोधी वंश का संस्थापक कौन था? तो इसका जो आंसर है option C Bahlol Lodi.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मुगल बादशाह के शासन में चित्रकला अपनी चरम सीमा पर थी? तो इसका जो आंसर दिया है option D Jahangir. Next question है, किस मुगल शासक ने जजिया समाप्त किया? तो मैंने कल भी डिस्कस किया था कि जजिया समाप्त किसने किया था? ऑप्शन ए अकबर ने। और अगर क्वेश्चन आए कि किस मुगल शासक ने जजिया जो था दोबारा लागू किया, तो ऑप्शन डी आएगा औरंगजेब। और औरंगजेब को जिंदा पीर भी कहा जाता है। तो ये क्वेश्चन भी पूछा गया था Hpssc में। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which year battle of Chausa took place? तो चौसा का युद्ध किस वर्ष में हुआ था? तो कल भी क्वेश्चन आया था। तो चौसा का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ उनतालीस में। और आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि ये युद्ध जो था किसके और किसके बीच में हुआ था। तो फ्रेंड जितने भी क्वेश्चन है आपके आने वाले एग्जाम, चाहे टीजीटी कमीशन हो, मतलब Hpssc के जितने भी एग्जाम हैं उसके लिए history के क्वेश्चन आपके लिए एक रिवीजन सेट है। तो अगर आप इस वीडियोस को अच्छे से देख सकते हैं कि मतलब सारे के सारे क्वेश्चन एक साथ मिल रहे हैं आपको history के, तो आपके लिए आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा ये आसान रहेंगे। और जो भी एच पी टैट की तैयारी कर रहे हैं, आप कर रहे हैं या आपके फ्रेंड्स तैयारी कर रहे हैं एच पी टैट, तो उसमें भी इंडियन history के क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी की राजधानी कहाँ थी? इसका जो आंसर है option A Pondicherry. Next question है, देहरादून में गुरु की अलग बैठक को स्थापित करने वाला, स्थापित करने वाले सिख गुरु कौन थे? तो इसका जो आंसर है option B Guru Harkishan. Next question है, आर्य समाज वाज फाउंडेड बाई, तो आर्य समाज के संस्थापक कौन थे? तो कल भी मैंने कई बार ये डिस्कस किया है फ़र्स्ट पार्ट में। तो आर्य समाज की जो स्थापना की थी वो की थी स्वामी दयानंद सरस्वती ने 1875 में, 1875 में। और बाकी हम बात करें दयानंद सरस्वती के बारे में कि मतलब इनसे रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि क्वेश्चन आता है कि भारत के मार्टिन लूथर किंग किसे कहा जाता है, तो दयानंद सरस्वती को। और बचपन का नाम क्या था इनका? इनका बचपन का नाम था मूल शंकर। और इनको जो दयानंद सरस्वती नाम दिया है वो दिया है पूर्णानंद ने। इसके अलावा क्वेश्चन पूछा जाता है इनसे रिलेटेड कि वेदों की ओर लोटो नारा किसने दिया था? तो वेदों की ओर लोटो नारा दिया था स्वामी दयानंद सरस्वती ने। और इन्होंने एक पुस्तक जो है सत्यार्थ प्रकाश भी लिखी है। इसके बाद मैं बात करूँ स्वामी विवेकानंद, तो स्वामी विवेकानंद का बचपन का नाम था नरेंद्र दत्त और इनके गुरु का नाम था रामकृष्ण परमहंस। और जो था रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी स्वामी विवेकानंद ने अठारह सौ सत्तानवे में, 1897 में। और बात करूँ ऑप्शन डी राजा राम मोहन राय की, तो इन्होंने जो स्थापना की थी वेदांत सोसाइटी की और ब्रह्म समाज की, तो ब्रह्म समाज की स्थापना इन्होंने की थी 1828 में, 1828 में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which year Mahatma Gandhi launch the non cooperation movement. तो महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन की शुरुआत किस वर्ष में की थी? तो कल भी क्वेश्चन आया था ये, तो इसका जो आंसर है ऑप्शन ए 1920 में। इसके अलावा 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन यानी कि जो नमक सत्याग्रह था, और 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन। इसके अलावा 1917 में चंपारण चंपारण सत्याग्रह भी किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which session of Indian National Congress was presided over by Subhash Chandra Bose. तो सुभाष चंद्र बोस ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस सत्र की अध्यक्षता की थी? तो इसका जो आंसर आएगा option C A and B दोनों, हरिपुरा अधिवेशन 1938 और त्रिपुरी अधिवेशन 1939 में, तो दोनों में इन्होंने अध्यक्षता की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, M S Gopal Krishna associated to which musical instrument. तो एम एस गोपाल कृष्ण जो थे कौन सा वाद्य यंत्र, कहाँ किस वाद्य यंत्र से संबंधित थे? तो इसका जो आंसर बी आंसर है ऑप्शन बी वायलिन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चावल की खेती का संबंध निम्नलिखित में से किस हड़प्पा स्थल से रहा है? तो इसका जो आंसर है option B Lothal. Next question है, किस ग्रंथ में जैनवाद के मूल धर्म सिद्धांतों का व्यवहार किया गया है? तो इसका जो आंसर है ऑप्शन सी मूल सूत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औषधि का प्रारंभिक उल्लेख ढूंढा जा सकता है। तो इसका जो आंसर आएगा ऑप्शन final answer key के अकॉर्डिंग जो आंसर दिया है वो दिया है option C Atharvaveda. Next question है, गुप्त काल में निम्नलिखित में से कौन सी धातु कौन सी धातु का बड़े पैमाने पर निर्यात किया जाता था? इसका आंसर है option D iron and steel का, लोहा और इस्पात का। नेक्स्ट क्वेश्चन 95, बुद्ध शब्द का आशय क्या है? इसका आंसर है ऑप्शन सी ज्ञान संपन्न। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्तोत्तर काल में निम्नलिखित में से किस शहर ने अपनी महत्वपूर्ण स्थिति खोई? इसका आंसर है ऑप्शन डी पाटलिपुत्र ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्रुव सेन कहाँ का शासक था? इसका आंसर आएगा ऑप्शन बी काठियावाड़ का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेन राजवंश का आ, सेन राजवंश का संस्थापक कौन था? तो इसका जो है सभी को ग्रेस मार्क्स मिला है यहाँ पे, तो चारों में से कोई भी आंसर सही नहीं है। तो सेन राजवंश का संस्थापक था हेमंत सेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकमात्र सुल्तान जिसने स्वयं को खलीफा घोषित किया था। तो ये रिपीटेड क्वेश्चन है ये, इसका आंसर आएगा option B Mubarak Shah Khilji. Next question है, तलाईकोटा के युद्ध के समय विजयनगर का शासक कौन था? विजयनगर का महाराजा कौन था? इसका आंसर है ऑप्शन बी देवराय प्रथम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर ने जिस सूफियाना मत को प्रस्तुत किया उसे अकबर ने क्या कहा था? इसका आंसर है ऑप्शन बी तौहीद इलाही।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवाजी के चरित्र गठन पर निम्नलिखित में से किसका विशेष प्रभाव था? तो इसका जो आंसर है ऑप्शन डी माता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्याय की जंजीर का संबंध किससे है? इसका जो आंसर है ऑप्शन डी जहांगीर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जरतुश्त धर्म का प्रभाव भारत में किस समुदाय द्वारा लाया गया था? इसका आंसर है ऑप्शन बी पारसियों द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश कालीन भारत में बंगाल का मध्य वर्ग मुख्यतः बना था। इसका आंसर है ऑप्शन बी जमींदारों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अतिवादियों में सर्वाधिक उत्कृष्ट नेता कौन थे? तो इसका जो आंसर है option D Bal Gangadhar Tilak. Next question है, बंगाल का विभाजन किसके द्वारा किया जाना चाहा गया था? तो कल भी क्वेश्चन आया था ये कि बंगाल का विभाजन कब हुआ था, ये हुआ था 1905 में। और किसने किया था ये? तो ये किया था लॉर्ड कर्जन ने। तो आपको डेट याद रखनी है 16 अक्टूबर 1905 को। 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल का विभाजन हुआ था। तो 16 अक्टूबर को शोक दिवस के रूप में मनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान अंग्रेजों के प्रति भारत का रवैया कैसा था? तो इसका जो आंसर है ऑप्शन डी सक्रिय मदद। तो प्रथम विश्व युद्ध जो हुआ था 1914 से लेके 1919 तक हुआ था, तो इसमें भारतीयों ने अंग्रेजों की सहायता की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the biography of Humayun was written by. तो हुमायूं की जीवनी किसके द्वारा जो थी लिखी गई थी? तो हुमायूं की जीवनी हुमायूं नामा जो कि फारसी में लिखी थी, किसने लिखी थी? गुलबदन बेगम ने। ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने कांचीपुरम में प्रसिद्ध वैकुंठ पेरुमल मंदिर बनवाया था? इसका आंसर दिया है ऑप्शन सी नंदीवर्मन द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस वेद में यज्ञ सूत्र है? तो ये क्वेश्चन जो है रिपीटेड है, इसका आंसर है ऑप्शन ए यजुर्वेद। हालांकि क्वेश्चन जो पहले ऐसे नहीं पूछा था कि पहले कुछ और पूछा था, लेकिन उसका आंसर है यजुर्वेद, यजुर्वेद ही था। पहले क्वेश्चन पूछा था कि यज्ञ अनुष्ठान से आ, कौन सा वेद जो है संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर बी आर आम्बेडकर ने क्या स्थापित की थी? कौन सी पार्टी जो थी स्थापित की थी? इसका आंसर है ऑप्शन बी स्वतंत्र श्रमिक party, independent labour party. Next question है, कौन सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है? तो इसका जो आंसर है option A Khan Abdul Ghaffar Khan. Next question है, which is the port town of Indus valley civilization? Sindhu घाटी सभ्यता का पत्तन कस्बा कौन सा है? तो आप सभी को पता होगा इसका आंसर ऑप्शन बी लोथल। अगर क्वेश्चन ऐसे पूछा जाए कि सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन सा था, तो सबसे बड़ा नगर था मोहनजोदड़ो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the original name given to follower of Mahavira was. तो महावीर के अनुयायियों को दिया गया मूल नाम क्या था? तो ये कहलाए थे ऑप्शन बी निर्ग्रंथ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इतिहास में ज्ञात शाही मौर्य वंशावली का अंतिम सम्राट कौन था? तो पहले तो बात करूँगा मौर्य वंश की। तो मौर्य वंश के बारे में, तो मौर्य वंश के जो संस्थापक थे वो थे चंद्रगुप्त मौर्य। तो उन्होंने स्थापना की थी नंद वंश के शासक धनानंद को हरा के। और मौर्य वंश के बाद आए, मौर्य वंश के बाद जो आए वो थे बिंदुसार, और बिंदुसार के बाद अशोक। और इसका जो लास्ट शासक था मौर्य वंश का अंतिम शासक Brihadratha, option A. Next question है, प्रारंभिक भारत में सबसे बड़ा शहरी केंद्र कौन सा था? इसका आंसर है ऑप्शन डी पाटलिपुत्र। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभी प्रकार के विदेशियों के लिए प्रयोग में आने वाला पद निम्न में से कौन सा है? नेक्स्ट क्वेश्चन है ऑप्शन डी यवन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, नवनितकम संबंधित था। इसका आंसर है ऑप्शन डी चिकित्सा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी सेवन, निम्न में से किसे भारत का अंतिम महान हिंदू शासक माना जाता है? इसका आंसर है ऑप्शन बी हर्षवर्धन को। तो हर्षवर्धन जो थे पुष्यभूति, पुष्यभूति वंश से संबंधित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तरी भारत का अंतिम महान हिंदू शाही वंश कौन सा था? इसका आंसर है ऑप्शन बी गुर्जर प्रतिहार वंश। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंटी नाइन, खजुराहो में प्रसिद्ध चतुर्भुज मंदिर का निर्माण किसने करवाया? तो ये करवाया था ऑप्शन डी यशोवर्मन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी निम्न में से किस सूफी सिलसिले से संबंधित है? इसका आंसर है ऑप्शन बी चिश्ती सिलसिला। नेक्स्ट जो है तो क्वालिटी का काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे लो है, तो आवाज़ मेरी आप ध्यान से सुनिएगा। Dhanurveda is the Upaveda of which Vedas? तो धनुर्वेद जो है किस वेद का एक उपवेद है? तो धनुर्वेद किसका उपवेद है ये? ये है यजुर्वेद का। तो यजुर्वेद किससे संबंधित है ये? आ, यज्ञ की विधि से। और बात करूँ मैं ऑप्शन ए ऋग्वेद, तो ऋग्वेद का जो उपवेद है वो है आयुर्वेद। बात करूँ मैं ऑप्शन बी सामवेद, सामवेद का जो उपवेद है वो है गंधर्ववेद, और सामवेद का जो संबंध है वो है संगीत से। बात करूँ ऑप्शन सी अथर्ववेद, तो अथर्ववेद का जो उपवेद है वो है शिल्पवेद, और इसका जो संबंध है वो है जादू टोने से संबंध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके शासन के दौरान चीनी यात्री फाहान भारत की यात्रा की थी? चीनी यात्री फाहान ने भारत की यात्रा की थी। इसका आंसर है ऑप्शन सी चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में। इसके अलावा जो चंद्रगुप्त द्वितीय से रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि विक्रमादित्य की उपाधि किसने धारण की थी, तो विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी चंद्रगुप्त द्वितीय ने। इसके अलावा नौ नवरत्न किसके दरबार में थे, तो चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में। आ, जैसे कि धन्वंतरी, आर्यभट्ट, ब्राह्महिर और कालिदास किसके दरबार में थे ये नवरत्न, तो चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में। एक तो चीनी यात्री था फाहान, और दूसरा जो चीनी यात्री था कि चीनी यात्री हुएनसांग, हेनसांग जो था, हेनसांग किसके दरबार में आया था, तो चीनी यात्री हेनसांग आया था हर्षवर्धन के दरबार में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, who built the Agra fort? किसने आगरा का किला बनवाया? तो ये बनवाया था अकबर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है 149, यंग इंडिया निम्नलिखित में से किसकी एक कृति है? तो ये है महात्मा गांधी की। नेक्स्ट क्वेश्चन है 150, मोहिनीअट्टम किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो ज्योग्राफी का क्वेश्चन आ गया है, option A Kerala. Next question है, निम्न में से निम्न में से किसके साथ देवी की शक्ति, देवी की भक्ति पूजा जुड़ी है? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी सिंधु घाटी सभ्यता के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा प्राणी सारनाथ स्तंभ पर उत्कीर्णित नहीं हुआ है? इसका आंसर दिया है final answer key में ऑप्शन बी हिरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है 87, इतिहासकारों द्वारा कौन से दिल्ली सुल्तान को विरोधा विरोधाभासाओं का विरोधाभासों का मिश्रण बताया गया है? तो इसका आंसर है option D Muhammad bin Tughlaq. Next question है, मोहम्मद अली जिन्ना उनकी शुरुआती राजनीतिक जीवन में, इसका आंसर ऑप्शन सी हिंदू मुस्लिम एकता की शुरुआत की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल गंगाधर तिलक को लोकमान्य का उपनाम किस दौरान मिला था? इसका आंसर है ऑप्शन बी होम रूल आंदोलन के दौरान।